जय श्री राधे कृष्ण साथियों, मैं वी कृष्णा gyansahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथियों, आज बात कर लेते हैं देव दिवाली की। पांच दिवसीय महापर्व प्रारंभ होने जा रहा है तेईस नवंबर से लेकर और सत्ताईस नवंबर तक, यानी कि देव उठनी एकादशी से लेकर और कार्तिक पूर्णिमा तक, यानी कि देव दिवाली तक। ये पांच अद्भुत दिन फिर ना मिलेंगे दोबारा बहुत जल्दी, एक साल बाद। तो इस एक साल में आने से पहले पहले हम ऐसा क्या करें कि हमें पूरे कार्तिक माह का फल प्राप्त हो। साथ ही साथ देव दीपावली, साथ ही साथ आज जान लेंगे देव दिवाली महत्वपूर्ण है। देव दिवाली यानी कि दिवाली से भी ज्यादा महत्वपूर्ण ये दिन कब है देव दिवाली और क्या करें खास उपाय, किस प्रकार माता लक्ष्मी और भगवान श्री विष्णु को प्रसन्न कर कर अपने घर में आमंत्रित करें। आज की वीडियो में समस्त जानकारी लेकर मैं आपके बीच में, चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ कर लेते हैं। देव दिवाली बोले तो छब्बीस नवंबर को पूर्णिमा तिथि तीन बजकर तिरपन मिनट पर प्रारंभ हो रही है, जो कि सत्ताईस तारीख को दो बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी। उदय तिथि के अनुसार जो कार्तिक पूर्णिमा या देव दिवाली है वो सत्ताईस नवंबर को मनाई जाएगी। हिंदू धर्म में देव दिवाली का विशेष महत्व है ही, खास तौर से वाराणसी कहा जाता है स्वर्ग से देवता यहाँ पर आकर दिवाली मनाते हैं। इस दिन भगवान शिव ने त्रिपुरासुर पर विजय प्राप्त की थी, इसीलिए इसे त्रिपुरारी पूर्णिमा भी कहते हैं। तो इस पर सभी देवी देवता पृथ्वी पर आकर उत्सव मनाते हैं, दीपावली मनाते हैं। खास तौर से वाराणसी के घाट पर चौरासी जो घाट है उनके लाखों दीपों से जगमगाने लगते हैं। इस दिन आप, क्योंकि कार्तिक पूर्णिमा भी है, बहुत सारी पूरी सीरीज आपको लाऊं, लाऊंगी। कार्तिक पूर्णिमा की पूजन विधि क्या है, किस प्रकार हम करें, क्या गलती ना करें। लेकिन आज बात कर लेते हैं सिर्फ देव दिवाली की खास उपाय, यानी कि माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए उपाय, यानी कि दिवाली पर जो छूट गया उसे करने के उपाय, यानी दिवाली पर कर भी लिया तो भी देव दिवाली पर करने के उपाय, क्योंकि सारे देवतागण पृथ्वी पर हैं। आज के दिन विशेष उपाय यह है कि तुलसी के पत्तों की माला लाकर बनाकर श्री भगवान हरि विष्णु को अर्पित करें। अगर आपको लगता है कि तुलसी का गमला नहीं है या इतने पत्ते नहीं है कि एक सौ आठ पत्ते लेके माला बनाई जाए, तो तुलसी जी के बीजों की माला जो कि बाजार में मिलते हैं, हम तुलसी की माला भी कहते हैं, जिससे हम मंत्र जाप करते हैं, वो आप उनके गले में पहनाइए, अर्पित करिए। तुलसी जी का जो गमला जिस पर कि आपने पूजन किया है पूरे महीने, उसको चारों ओर से पीले कपड़े से लपेट दीजिए। गमले को, पौधे को नहीं, गमले को पीले कपड़े से लपेट दीजिए। और अगर पीला कपड़ा आपको नहीं मिल रहा है या आपके पास नहीं है तो उसे पेंट करके रंग दीजिए गमले को, नहीं तो फिर उड़ा दीजिए। अगर आपको लगता है कि गमला नहीं है और आपने कहीं ऐसे स्थान पर लगाया तो फिर आप उसको उड़ा भी सकते हैं। इसी के साथ साथ आपको करना क्या है कि आपके जीवन में प्रकाश हो जाए। इसलिए कहते हैं ना कि दीपदान तो करना ही, तीन सौ पैंसठ बाती का दिया बनाना आपको बताया ही है, कलावे की बाती बनवाई है मैंने, और उसको कहाँ कहाँ लगाना है ये भी बता दूंगी, लेकिन खुले आकाश के नीचे जरूर तीन सौ पैंसठ बाती का दिया लगाएं। क्या डालकर, उसके अंदर आपको डालनी है लौंग, सात लौंग और थोड़ा कपूर डालकर आप जला दीजिएगा। वो दिया मिट्टी का दिया ले लीजिएगा, थोड़ा बड़ा सा ले लीजिएगा, तीन सौ पैंसठ बाती लगा लीजिएगा, थोड़ा घी अच्छे से डाल लीजिएगा, नहीं तो तिल का तेल डाल लीजिएगा, और माता लक्ष्मी के का आह्वान कीजिएगा, उनके आगमन की प्रतीक्षा कीजिएगा। चंद्र पूजन आज के दिन बहुत जरूरी है। इसी के साथ साथ घर के मुख्य द्वार पर या घर की छत पर या घर की बालकनी पर लाल बल्ब लगाना अनिवार्य है। लाल बल्ब लगाइए और उस लाल बल्ब को प्रज्वलित कर दीजिए, तमाम रात उस बल्ब को जलाइए। माता लक्ष्मी लाल रंग देखकर अट्रैक्ट होती हैं, रोशनी देखकर अट्रैक्ट होती हैं। यूं तो गुरु नानक बर्थडे भी है, तो उसी दिन सब जगह प्रकाश पर्व जिसे कहते हैं, प्रकाश ही प्रकाश होता है। तो अपने घर में प्रकाश करना कदापि नहीं भूलिएगा। पूरे घर को प्रकाशवान रखिएगा, सुगंधित रखिएगा। माता लक्ष्मी के निमित्त खीर का भोग जरूर बनाइएगा और देव दिवाली को खूब धूमधाम से मनाइएगा। इस दिन की ये वाली दिवाली आपके लिए पूरे वर्ष भर के लिए धन धान्य और अन्न से परिपूर्ण रहे, इसलिए देव दिवाली की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। हाँ, इस दिन क्या काम नहीं करना ये भी जल्दी जल्दी आपको बता दूं। आज के दिन आपको अपने घर में अंधेरा नहीं करना चाहिए, शाम के समय झाड़ू नहीं लगानी चाहिए, शाम के समय सोना नहीं चाहिए और शाम के समय घर बंद कर कर कहीं जाना नहीं चाहिए। इतना तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि इतनी बड़ी पूर्णिमा है। सात्विक भोजन आप ग्रहण करेंगे, सारी चीजें आपको आगे भी बताऊंगी। फिलहाल जो मैंने आपको खास उपाय बताया देव दिवाली का, उस पर भी ध्यान दीजिएगा और वह जरूर कीजिएगा। कहीं स्नान करने जा पाए पवित्र नदी में तो मैं आपको क्या ही बोलूं, ओए होए, वहीं स्नान करिए, वहीं दान करिए, अन्न का वस्त्र का दान करिए, तिल का दान करिए, गुड़ का दान करिए, दीप का दान करिए, जो चाहे करिए, पर करिए जरूर, जितना भी हो सके उतना करिए। कुछ ना करने से करना हमेशा बेहतर होता है। तो देव दिवाली की असंख्य अनंत शुभकामनाएं। आज के लिए इतना इजाजत दीजिए। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी। मिलती हूँ एक और जबरदस्त वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना चाहे अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय जय मां लक्ष्मी लिखना बिल्कुल मत भूलिए। ईश्वर आपकी मदद करे।